Hello everyone, how are you all? Today is Hindi lecture. Now we will revise the assignment of Hindi. अब हमें एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करनी है तो असाइनमेंट रिवाइज करते हैं। So open your assignment. First question है शब्दार्थ लिखो। शब्दार्थ मीन्स क्या होता है? मीनिंग लिखना। फर्स्ट नंबर सारंगी। सारंगी क्या है? एक संगीत वाद्य, एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट। वाद्य हमको कैसे लिखना है? वा को आ की मात्रा, आधा दा, तो आधा दा पूरा नहीं बनाते आपको आता तो नीचे हलंत लगा के आप बना सकते हैं। और या एक संगीत वाद्य। सेकंड है शिरहाने। शिरहाने का मीनिंग क्या होता है? सिर की तरफ, मतलब सिर की तरफ, सिरहाने जहाँ पर हम सिर रखकर सोते हैं उसके सिर की तरफ को हम क्या बोलते हैं? सिरहाने। खर्राटे, सो नाक से निकलने वाली आवाज़, जब हम सोते हैं और नाक से जो आवाज़ निकलती है उसे क्या बोलते हैं? खर्राटे। आसान, सरल, सरला सरल। कदम, डग। अचरज, आश्चर्य। ढेर सारा, बहुत सारा। अधिक, ज़्यादा। घबराकर, डरकर। सुझाव, सलाह। फुट्टा, माप पट्टी। कली, खिलने वाला फूल। संग, साथ। महक, खुशबू, सुगंध। तुरंत, जल्दी। भागना, दौड़ना। सरल, आसान। तरीका, उपाय। ध्यान से, गौर से। शरीर, कायातन। झुंझलाया, गुस्सा होना। कारण, वजह। और सिरहाने सिर के नीचे या सिर की तरफ, दो में से कोई भी एक आप लिख सकते हैं। बट आपको ये लर्निंग कैसा करना, पहले लर्न करना है, सारे क्वेश्चंस लिख लेना है, फिर उसका आपको आंसर लेकर आंसर लिखना है देखे भी ना। उसमें जो भी मिस्टेक आए असाइनमेंट से आपको चेक करना है, जो मिस्टेक आती है उस मिस्टेक को आपको फाइव फाइव टाइम्स राइट करना है। इस तरह से आप मीनिंग को लर्न करोगे। रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। बैठक में कदम रखते ही वीरू डैश से ठिठक गई। किससे ठिठक गई थी? अचरज, मतलब आश्चर्य से। अचरज, अचरज लिखते आपको आना चाहिए। अचरज, अचरज से ठिठक गई। मौसी ने एक डैश निकाल कर वीरू को पकड़ाई। जब वो मौसी के यहाँ गई थी तो उसको मौसी ने क्या दिया था? किताब। किताब कैसे राइट करेंगे? का को छोटी की मात्रा, ता को आ की मात्रा और बा, किताब। वीरू ने किताब के पन्ने डैश और यह फैसला किया। वीरू ने किताब के पन्ने क्या किए थे? पलटे, मीन्स टर्न करना। प ल टाको ए की मात्रा टे।
अगली बार जब तुम आओ तो अपने साथ एक डैश लेती आना। मौसी ने क्या कहा था? जब तुम अगली बार आओ तो अपने साथ एक फुट्टा लेती आना। फुट्टा मीन्स माप पट्टी। फुट्टा कैसे राइट करेंगे? फा को छोटा ऊ की मात्रा, आधा टा और टा को आ की मात्रा, फुट्टा। हरी डाली पर डैश लगी हुई थी। हरी डाली पर क्या लगी हुई थी? कली। का लाको बड़ी की मात्रा ली। डैश हवा के साथ भागने लगी तो तितली, ताको छोटे की मात्रा ती, त लाको बड़ी की मात्रा ली, तितली। डैश के लिए कली तुरंत जाग गई। खेलने के लिए जैसे ही तितली ने कली से खेलने की बात की तो उसका नाम सुनकर वो तुरंत जाग गई। खेलने, खा को ए की मात्रा खे, ल ना को ए की मात्रा ने, खेलने। डैश छिटक कर खली खिली रंगीली तो कली छिटक कर खिली रंगीली। बुलबुल की पूंछ के सिरे का रंग डैश होता है सफेद। कौन सा होता है? सफेद होता। शा फा को एक ही मात्रा फे और दा। बुलबुल डैश आवाज में बोलती है ऊंची, बहुत जोर से बोलती है। ऊंची मतलब जोर से बोलना। सो बुलबुल ऊंची आवाज में बोलती है। बुलबुल हमारी तरह डैश और फल खाती है तो हमारी तरह सब्जी और फल खाती। सा आधा ब जाको बड़ी की मात्रा जी, सब्जी। घोंसला अंदर से एक सुंदर जैस डैश जैसे दिखाई देता। बुलबुल का जो घोंसला है अंदर से कैसे दिखाई देता है? सुंदर कटोरे जैसा। कटोरा मतलब बाउल। का टाकू ए की मात्रा टो, राक ए की मात्रा रे, कटोरे जैसा दिखाई देता है। सही और गलत पर निशान लगाओ, मीन्स ट्रू और फॉल्स। वीरू ने मौसी को बड़ी किताब दी ली। वीरू ने मौसी से बड़ी किताब ली तो रॉन्ग, उसने बड़ी किताब नहीं लिया था। वीरू खिलौने देखकर अचरज से ठिठक गई तो खिलौने देखी थी वो? नो, वो तो किताबें देखी थी, इसलिए ये भी फॉल्स। वीरू के पास इतनी सारी किताबें नहीं थी। यस, उसके पास नहीं थी, तो स्टेटमेंट क्या है? ट्रू। बुलबुल कीड़े ढूंढकर खाती है। बुलबुल कीड़े ढूंढकर खाती है। यस, कीड़े भी खाती है और फल सब्जी भी खाती है। बुलबुल अपना घोंसला हरी घास से बनाती है तो नो, तो क्या होगा? गलत। उसके अंडे गुलाबी रंग के होते हैं। यस, बुलबुल के अंडे कौन से रंग के होते हैं? गुलाबी रंग के। सही। बुलबुल के सर पर सफ़ेद रंग की कलगी होती है, नहीं होती, काले रंग की कलगी होती, इसलिए ये भी फॉल्स। वचन बदलो मीन्स सिंगुलर टू प्लूरल, एक से ज़्यादा। गली गलियां, कली कलियां, घर घरों, डाली डालियां, कीड़ा कीड़े, बगीचा बगीचे, हमला हमले, अंडा अंडे, कटोरा कटोरे। ये भी अभी आपको राइट करके देखना है, इसके क्वेश्चन राइट कर लेना पहले, उसके बाद इनके आंसर्स लिखना। जो आंसर आपको मिस्टेक आता है वो आपको फिर से राइट करना है। विलोम शब्द मतलब क्या होता है? अपोजिट वर्ड। सो जागना सोना, आना जाना, सुंदर बदसूरत, बड़ी छोटी, महक बदबू, काला सफ़ेद, ऊंची नीची, डर निडर, अंदर बाहर, सूखी गीली, मीठा कड़वा, आनंद शोक, दुखी सुखी, रात दिन और उतरना चढ़ना। रात का क्या होता है? दिन। क्वेश्चन नंबर सिक्स, समानार्थी लिखो। समानार्थी मतलब जिसका समान अर्थ होता है। नन्ही छोटी, भली अच्छी, आँख नयन, हवा पवन और वायु। इस तरह से सारे ये वर्ड्स आपको लिखकर लर्न करने हैं अच्छी तरह से। जो वर्ड्स आपको नहीं आते वो बार बार राइटिंग करके देखना है अच्छी तरह से, आपको एग्जाम की प्रिपरेशन करना। Okay, see you in the next lecture. Till then bye bye.